दोस्तों, आज के video में हम Ceiling fan का कनेक्शन रेगुलेटर के साथ करते समय रेगुलेटर के एक वायर के साथ joint आता है तो उस joint को हम किस तरह से हटाएंगे तो इसके बारे में आपको पूरा बताएंगे और उसका कनेक्शन आपको किस तरह से करना है इसके बारे में आपको पूरा बताएंगे। तो video को आपको पूरा देखना है। तो video में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्विच को ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पे हम रेगुलेटर घुमाएंगे और यहाँ पे हमारा फ़ैन सही से चल रहा है कि नहीं देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, पहला स्पीड हमने यहाँ पे ऑन किया, उसके बाद दूसरा किया, उसके बाद यहाँ पे तीसरा भी कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे चौथा करेंगे, इसके बाद पांचवा वाला स्पीड घुमाते हैं। तो यहाँ पे जो हमने कनेक्शन किया एकदम सही है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हमें रेगुलेटर वायर के साथ joint आते हैं उसे हटाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करते हैं, हम Switch Board को खोल के लेते हैं और खोलने के बाद इसके अंदर हम देखेंगे तो डेफिनेटली इसमें joint ही होता है। तो मैक्सिमम जो वायरमैन होते हैं तो वो joint ही लगाते हैं रेगुलेटर वायर के साथ। तो इसे हमने यहाँ पे खोल दिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारा फ़ैन का हाफ वायर है ब्लू कलर का, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए जो ब्लू कलर का वायर है हमारा फ़ैन का हाफ वायर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे joint लगा है रेगुलेटर वायर के साथ और जो ब्लू कलर का वायर है वो हमारा फ़ैन का हाफ वायर है। तो सबसे पहले इस joint को हम हटा देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो इंसुलेशन टेप है उसको हटाना है, तो इसे हम यहाँ पे निकाल देते हैं। तो यहाँ पे हमने joint को खोल दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो ब्लू कलर का वायर है हमारा Ceiling fan का हाफ वायर है। तो इसे आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि कौन सा हाफ वायर है Ceiling fan का, ठीक है। तो इसके बाद क्या करेंगे यहाँ पे, तो सबसे पहले यहाँ पे जो फेज वायर गया है आगे, देखिए यहाँ पे मेन फेज वायर है, उसके बाद यहाँ पे लूप होके आगे गया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसे हम यहाँ पे खोल के लेंगे। तो इस वायर को हमने यहाँ पे निकाल देना है, ठीक है। तो इसको हमने निकाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ से भी निकाल देते हैं और इस स्क्रू को हम खोलेंगे, इसे यहाँ पे निकाल देंगे जल्दी से। तो यहाँ पे इसको निकाल दिया, ठीक है। ये छोटा वाला जो आगे लगा था इसे निकाल दिया। उसके बाद ये मेन फेज का वायर है हमारा। इसके बाद हम क्या करेंगे, रेगुलेटर का एक वायर लेना है और पहले वाले स्विच के नीचे वाले टर्मिनल उसको लगा देना है। तो यहाँ पे स्क्रू को खोल देते हैं और खोलने के बाद इस रेगुलेटर के एक वायर को इसे हम लगाएंगे स्विच के नीचे वाले पॉइंट में, और ये फेज का मेन वायर है उसे भी हमें सेम जगह लगाना है। तो इन दोनों वायर को हम यहाँ पे लगा देते हैं और इसका जो स्क्रू है उसे भी यहाँ पे हम टाइट कर लेंगे अच्छी तरह से। तो फटाफट इसको कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लगा दिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेनी है, ओके। इसके बाद रेगुलेटर की दूसरी वायर दूसरे वाले स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में आपको लगानी है। तो इस वायर को आपको यहाँ पे जोड़ना है और उसके बाद इसका जो स्क्रू है उसे हम अच्छी तरह से टाइट करके लेंगे यहाँ पे। तो फटाफट इस काम को कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा हो चुका है। तो इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेनी है। उसके बाद क्या करना है, Ceiling fan का जो हाफ वायर है उसे लगाना है दूसरे वाले स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल में। तो यहाँ पे इसको जोड़ देते हैं, ठीक है। तो फटाफट इसका यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं हम।
तो यहाँ पे हमारा कनेक्शन करके हो गया है। इसके बाद बात करते हैं ये वाले स्विच की। तो इसके ऊपर के पॉइंट में हम कौन सा भी लाइट का हाफ़ वायर जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फेज़ यहाँ पे आएगा और ये रेगुलेटर वायर के साथ यहाँ पे आएगा और दूसरे रेगुलेटर के वायर के साथ यहाँ जाएगा। उसके बाद स्विच को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद यहाँ से फेज़ हमारा हाफ़ वायर के साथ यहाँ से घूम के हमारे Ceiling fan में जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से इसका कनेक्शन हुआ है। तो बहुत ही आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है। तो सबसे पहले बोर्ड को लगा देते हैं और लगाने के बाद यहाँ पे हम Ceiling fan को चालू भी करके देखेंगे ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे कि ये कनेक्शन चलता है नहीं। ये चलता ही है, इसमें कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि ये सीधा सीधा कनेक्शन है। तो यहाँ पे स्विच को ऑन करते हैं, उसके बाद यहाँ पे रेगुलेटर को घुमाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे हमारा फ़ैन घूम रहा है। उसके बाद स्पीड बढ़ाते हैं, देखिए यहाँ पे स्पीड बढ़ रही है फ़ैन की। उसके बाद यहाँ पे तीन पे कर दिया, उसके बाद इसे चार पे करते हैं और उसके बाद यहाँ पे इसे पाँच पे करते हैं। तो यहाँ पे सही है, हमने सिर्फ यहाँ पे joint को हटाया है। तो इस तरह से आप joint को हटा सकते हो, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो ये आपका नॉलेज के लिए था। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए इतने, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में।